नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही एक और बढ़िया सी थाली की रेसिपी, और ये थाली बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। इसमें आपको सब्जी, रोटी, दाल, राइस सब मिलेगा। और अभी देखिए सर्दियों का मौसम है, ये थाली बनाना तो बनता है। सबसे पहले हम बनाएंगे इसमें ये बढ़िया सी महाराष्ट्रन स्पेशल वरण। इसके लिए आधा कप तुअर दाल, आधा कप मूंग दाल को ना आपको 15 से 20 मिनट तक भिगो के रख देना है। उसके बाद एक मिक्सर जार में 2 हरी मिर्ची कटी हुई, एक प्याज, 4 से 5 लहसुन के कलियां, 3 से 4 ताज़े नारियल के टुकड़े, आधा कप धनिया के पत्ते, एक चौथाई चम्मच जीरा। इसे ढककर पीस लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। अब इसके अंदर हम डालेंगे सिर्फ आधा कप पानी और इसे फिर से पीस लेंगे। तो ये कुछ इस तरह से थिक पेस्ट की तरह रेडी हो जाएगा। गैस को ऑन करके प्रेशर कुकर रख दे, दोनों भिगोई हुई दाल को डाल दे। इसी के साथ एक गिलास पानी डाल देंगे और एक कटा हुआ टमाटर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच घी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हम 2 से 3 विसल यानी कि 2 से 3 सीटी आने तक पका लेंगे। जैसे ही पक जाए, पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए, ढक्कन को खोल ले। देख सकते हैं ये अच्छे से पक गया है। इसे एक बार मिक्स कर ले। उसके बाद 2 से 3 गिलास जितना पानी डाल दे और इसे फिर से मिक्स कर ले। अब जो हमने ये पेस्ट बना के रखी थी ना पीस कर, वो आपको पेस्ट सारी की सारी इसके अंदर डाल देनी है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। बस अब इसके अंदर आपको डाल देना है सिर्फ स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा गरम मसाला। अगर आप नहीं डालना चाहते गरम मसाला तो आप स्किप कर लीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर ले और इसे आपको इसी तरह से कुकर में पकाना है, ढककर नहीं, खुला ही पकाना है 5 से 6 मिनट तक। बीच बीच में मिक्स करते रहेगा ताकि अच्छा उबाल आए और ये पक जाए। तैयार है, बहुत ही टेस्टी लगता है ये महाराष्ट्रन स्पेशल वरण राइस के साथ। चलिए बना लेते हैं ये बढ़िया सी मटर की सब्जी और ये इतनी टेस्टी लगती है ना। उसके लिए पैन में 1 चम्मच बटर और 1 चम्मच तेल, आप घी में भी इसे बना सकते हैं। जैसे ही गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा और इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद इसके अंदर मैंने डाल दिया एक प्याज कटा हुआ, एक शिमला मिर्च और एक टमाटर। तीनों को मैंने इस तरह से अच्छे से वॉश करके लंबा काट लिया था और 2 बारीक कटी हरी मिर्ची। इन सभी को है ना आपको ज़्यादा पकाना नहीं है, इसे आपको गलाना नहीं है। तेज़ आंच पर यानी कि हाई फ्लेम पर आपको इसे भूनना ही है 1 से 2 मिनट तक। ये क्रंची होने चाहिए। अब इसके अंदर हम डाल देंगे उबले हुए मटर, स्वाद के अनुसार नमक और चिली सॉस। इसके अंदर हमें और सारे मसाले नहीं डालने, बस चिली सॉस डाल दीजिए। इससे तीखापन और हल्का सा खट्टापन दोनों ही आ जाएगा। तो 1 बड़ा चम्मच या 2 चम्मच जितनी चिली सॉस डाल दें, जितनी आपको अच्छी लगती है तीखा इसका पन, इस हिसाब से आप डाल दें और इसे आपको इसी तरह से मिक्स करते हुए 2 से 3 मिनट तक पका लेना है। तैयार है ये बढ़िया सी मटर की सब्जी। चलिए बना लेते हैं गर्मा गर्म गेहूं के आटे की सॉफ्ट ये फुली फुली रोटियां। उसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बाउल और इसमें हम डालेंगे 2 से 3 कटोरी गेहूं का आटा।
इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच जितना तेल। तेल की जगह पर आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो ये जो आटे की रोटी है, इसके लिए जो आटा है वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम। मीडियम सॉफ्ट आटा गूंद ले, इसलिए बिल्कुल थोड़ा थोड़ा कर कर ही पानी डालें और आटा गूंदे। आटा जैसे इस तरह से हो जाए तो थोड़ा सा तेल लगाकर इसे आपको अच्छे से मसल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आटे को अच्छे से मसल लिया है। अब फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट तक रख देंगे। रेस्ट देने से आपकी रोटियाँ और भी सॉफ्ट और अच्छी बनेगी। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप तुरंत भी रोटियाँ बना सकते हैं। मैंने इसे पाँच मिनट के रखा था। पाँच मिनट के बाद ढक्कन को हटा लेंगे, आटे को अच्छे से मसल लेंगे और थोड़ा सा आटा लेकर दोनों हाथ के बीच में फिर से इसे हम मसल लेंगे। तो इस तरह से मीडियम साइज़ की मैंने लोई बना ली है। अब रोटी जितनी बड़ी या छोटी बनाते हैं उस हिसाब से कीजिएगा। तवा मैंने पहले से ही गर्म करने रख दिया है। दोनों साइड लोई पर सूखा गेहूँ का आटा छिड़क ले और इसे थोड़ा सा बेल ले। बीच में फिर से थोड़ा सा तेल या फिर घी लगाए और इसे फिर से लपेट ले। अब इस पर आपको दोनों तरफ़ फिर से सूखा गेहूँ का आटा लगाना है और इसे बेलना है। तो रोटी ना ही आपको ज़्यादा मोटी बेलनी है और ना ही ज़्यादा पतली पापड़ की तरह मीडियम रोटी बेलनी है। ज़्यादा मोटी बेलेंगे ना तो कहीं ना कहीं से कच्ची रह जाएगी, फूलेगी नहीं। ज़्यादा पतली बेलेंगे तो सेकते समय वो टूट सकती है। इसलिए मीडियम रोटी बेले, एकदम अच्छे गर्म तवे पे डालें और दोनों तरफ़ इसे आपको अच्छे से सेकना है। देख सकते हैं बढ़िया सी फूल भी रही है, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी है। आप चाहें तो आप इससे बड़ी रोटियाँ पसंद करते तो बड़ी भी बना सकते हैं, छोटी भी, पर मीडियम ही बेले, ज़्यादा मोटी भी नहीं, ज़्यादा पतली भी नहीं। रोटी सेक कर तैयार है, मक्खन लगाए, तेल लगाए, घी लगाए, वो आपके ऊपर है। इसी तरह से मैंने सारी रोटियाँ बना ली है, चलिए बना लेते हैं अब राइस। तो राइस बनाने के लिए यहाँ पर ना मैंने एक कप जितने ये छोटे चावल ले लिए, आप घर पे जो इस्तेमाल करते वो ले सकते हैं। तीन से चार पानी से इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। उसके बाद कढ़ाई में बनाएँ या पैन में बनाएँ। गैस को ऑन करके वो बर्तन रख दे। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो कप पानी। एक कप चावल में दो कप आपको पानी डालना है। स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच घी। घी से बहुत ही अच्छे राइस बनते हैं खिले खिले एकदम टेस्टी भी लगते हैं। आप चाहें तो तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों को अच्छे से मिलाने के बाद ये वॉश किए हुए चावल डाल देने हैं और इसे मिक्स करते हुए इसका पानी सूख जाए तब तक आपको इसे खुला ही पकाना है हाई फ्लेम पर, यानी कि तेज़ आँच पर इसे खुला ही पकाना है। पर ध्यान रखिए बीच बीच में आपको मिक्स करते रहना है, नहीं तो कभी कभी क्या होता है ना कि नीचे से चिपकते हैं राइस, इसलिए वो इस बात का आपका ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बस बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी रह गया है तो गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे, यानी कि बिल्कुल धीमी आंच कर लेंगे और धीमी आंच पर इसे ढककर हम पाँच मिनट तक पकाएँगे। यहाँ पर लगभग पाँच मिनट हो गए हैं और इसे आपको धीमी आंच पर ही पकाना है, नहीं तो चावल जल सकते हैं। और देखिए सबसे छोटे चावल इस्तेमाल किए फिर भी खिले खिले और बहुत ही टेस्टी बने हैं। तैयार है ये बढ़िया सी थाली जो बहुत ही हेल्दी, कम तेल कम मसालों में बनी गई है। ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.